Hello friends, success GS channel में आपका स्वागत है। आपको बताइए कि HPSSC को हिमाचल गवर्नमेंट ने भंग कर दिया था और उसके बाद इन्होंने कहा था कि नई भर्ती एजेंसी बनाएंगे। तो नई भर्ती एजेंसी बनाने की एक अपडेट सामने आई है न्यूज़ के माध्यम से कि कल उन शनिवार को इस सानन कमेटी की एक meeting हुई है और उस meeting में इन्होंने कौन-कौन से बिंदुओं पे बात की है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। हिमाचल में भर्ती का नया मॉडल लाएगी कमेटी, एक नया मॉडल लाने जा रही है ये कमेटी। रिक्रूटमेंट एजेंसी पर दूसरे राज्यों को स्टडी कर रहे हैं एक्सपर्ट। एक्सपर्ट जो दूसरे राज्यों को स्टडी करेंगे कि वहाँ पे कैसे रिक्रूटमेंट्स होती हैं और आधुनिक तकनीक से सरल बनाएंगे भर्ती प्रक्रिया। एक एडवांस वर्जन की भर्ती प्रक्रिया बनाएंगे ये। तो कल ये meeting शनिवार को हुई है, जिसके चेयरमैन जो थे रिटायर्ड आईएएस अधिकारी दीपक सानन जी थे और इसमें काफ़ी सदस्य भी हैं, तो उनके बारे में जानकारी दी गई है इस न्यूज़ में। और इन्होंने इन दो बिंदुओं के ऊपर ज़्यादा डिस्कस किया है और तेईस मई मई को इन्होंने कहा कि दूसरी बैठक होगी। तब तक ये जो है दूसरे राज्यों में दूसरे राज्यों को भी स्टडी करेंगे और प्रगतिशील राज्यों का करेंगे अध्ययन। समिति ने निर्णय लिया कि हिमाचल में भर्ती में विभिन्न विभागों तथा संगठनों द्वारा अपनाई जा रही भर्ती प्रक्रिया पर विस्तृत व गहन जानकारी एकत्रित की जाएगी। इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय स्तर पर भर्ती एजेंसी तथा देश भर में श्रेष्ठ प्रक्रियाओं के संबंध में भी जानकारी एकत्रित की जाएगी। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि प्रगतिशील राज्यों में अपनाई जा रही प्रणाली का भी अध्ययन किया जाए। तो कल बैठक में इन्होंने डिस्कस ही किया है कि आगे क्या करने वाले हैं। अभी सरकार को तीन महीने में इन्होंने रिपोर्ट सौंपनी थी, सौंपनी है और मुझे तो लगता है कि ये छः महीने कम से कम लगाएंगे रिपोर्ट सौंपने में और उसके बाद ये भर्ती एजेंसी जो है कम से कम एक साल तो लगने वाला है, क्योंकि जिस हिसाब से पेंडिंग रिजल्ट्स का मुद्दा है वो अभी तक गवर्नमेंट कुछ नहीं कर पा रही है, कुछ डिसीज़न नहीं ले पा रही है। और जो पेंडिंग भर्तियाँ HPSSC ने निकाली थी 2000 जो पद थे उनकी रिक्रूटमेंट जो है पब्लिक सर्विस कमीशन के माध्यम से होनी थी, उनके ऊपर भी सरकार कुछ नहीं कर पा रही है। एक कंडक्टर की भर्ती निकाल दी सरकार ने, एक मीठी गोली दे दी सरकार ने और उसके बाद अब कड़वी गोलियां दे रही है सरकार। चुपचाप है, कुछ इसके बारे में फैसला नहीं ले रही है कि कैसे कब करवानी है कोई भर्ती, किसी को कुछ पता नहीं है। यूथ बहुत परेशान है, बट गवर्नमेंट को इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। अब इनकी सरकार बन गई है, अभी पाँच साल ऐश करने वाले हैं और लास्ट में काफ़ी कुछ करेंगे लास्ट के छः महीने में। जैसे बीजेपी ने लास्ट के छः महीने में बहुत कुछ किया है, वैसे ये भी बहुत कुछ करेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल में बहुत सारे जीके के ट्रिक्स भी हैं, उन्हें विजिट कीजिए, जिससे आपको जीके सेक्शन में काफ़ी हेल्प मिलेगी। Thank you. जय हिंद, जय भारत।